भगवान शिव के बारह अवतारों में से एक थे हनुमान। देवों के देव महादेव के बारह अवतारों की कहानी आपने जरूर सुनी होगी। इसी में से एक थे ग्यारहवें अवतार हनुमान। पौराणिक मान्यताओं के अनुसार झारखंड के गुमला जिले के आजन गांव में हनुमान जी का जन्म एक गुफा में हुआ था। आज भी इसके साक्ष्य मौजूद हैं। इस जगह को आज भी आजन धाम के नाम से ख्याति प्राप्त है। यहाँ माता अंजनी का निवास स्थान कहा जाता है, इसलिए इसे आंजनेय के नाम से भी लोग जानते हैं। इस जगह का संबंध सीधे सीधे रामायण काल के साथ जोड़ा जाता है। यहाँ 360 से ज़्यादा शिवलिंग भी मौजूद थे। हालांकि इसके साथ यह भी कहा जाता है कि यहाँ इतने ही तालाब थे जहाँ माता अंजनी स्नान करती और फिर शिव की पूजा करती थी। पौराणिक कथाओं की माने तो माँ अंजनी शिव की बड़ी भगत थी। इस इलाके में अभी भी सौ से ज़्यादा शिवलिंग और तालाब तो अभी भी साक्षात इस बात की गवाही देते हैं। यहाँ अंजनी पहाड़ी पर एक चक्रधारी मंदिर भी है जिसमें आठ शिवलिंग है और इनके ऊपर एक चक्र है। इन्हें अष्टशंभु के नाम से ख्याति प्राप्त है और यह बड़ा चक्र बड़े पत्थर का बना हुआ है। झारखंड के गुमला जिले मुख्यालय से करीब 21 किलोमीटर दूर यह गुफा स्थित है, जहां हनुमान के जन्म होने का दावा किया जाता है। जहां यह गुफा स्थित है उसे आजन गांव के नाम से जाना जाता है। कहते हैं कि यह पहाड़ की चोटी पर जो गुफा मौजूद है उसी में मां अंजनी ने हनुमान को जन्म दिया था। भारत का यह इकलौता मंदिर है जहां आप बाल रूप में हनुमान को मां अंजनी की गोद में बैठे हुए देख सकते हैं। आप रामायण में पढ़ेंगे तो आपको पता चलेगा कि किष्किंधा कांड में इस आजन पर्वत का जिक्र है, जहां भगवान हनुमान का जन्म हुआ था। इस गांव से लगभग 35 किलोमीटर की दूरी पर पालकोट है, जहां पंपा सरोवर है, जिसका उल्लेख रामायण में है। इसमें कहा गया है कि इसके बगल में ऋषिमुख पर्वत है, जहां कपिराज सुग्रीव के मंत्री के तौर पर हनुमान विराजते थे। कथा में यह भी जिक्र है कि प्रभु श्री राम और सुग्रीव की मुलाकात भी यहीं हुई थी। इसके साथ ही एक कथा यह भी है कि यहाँ प्रभु श्री राम को शबरी ने अपने जूठे बेर भी खिलाए थे और इसी पंपा सरोवर में श्री राम ने अपने भाई लक्ष्मण के साथ स्नान किया था। कथा के अनुसार जिस गुफा में हनुमान का जन्म हुआ वहां मां अंजनी को प्रसन्न करने के लिए एक बार आदिवासियों ने बकरे की बलि दी थी। इससे मां अंजनी को गुस्सा आ गया और उन्होंने गुस्से में गुफा का मुंह सदा के लिए बंद कर दिया। कहते हैं कि तब से यह बंद पड़ा हुआ था, जिसे कुछ दिन पहले ही खोला गया है। ऐसे और वीडियोस के लिए वीडियो को लाइक, शेयर, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। जय हनुमान।